Hello, this is Abhinesh Sharma here and welcome back to the Crown Success. आज है सोमवार। देखिए, आज हम डिस्कस करते हैं अभी क्या हुआ है, हाल ही में एक हॉट न्यूज आई है निकल के कि तेरह तारीख को, तेरह सितंबर को अभी एक स्वैच्छिक मृत्यु हुई है, यानी कि अपनी इच्छा अनुसार आत्महत्या की गई है, जिसे सहायता प्राप्त मृत्यु का नाम दिया गया है ना। क्या है ये इंपॉर्टेंट मुद्दा, और ये UPSC के हमारे एथिक्स पेपर फोर के हिसाब से जो जीएस पेपर फोर है उसमें इंपॉर्टेंट हो सकता है, ये केस स्टडी में इंपॉर्टेंट न्यूज है। तो देखिए, जान लेते हैं हम क्या चीज़ है, ये कवर करते हैं इसको। क्या है कि देखिए, the Indian express ने इसको कवर किया हुआ है, the complex issue of assisted suicide which countries allow it and is India one of them. Assisted suicide क्या होता है कि आत्महत्या के लिए मदद, ठीक है। इसमें क्या होता है कि डॉक्टर से सलाह ली जाती है और डॉक्टर ऐसी दवाइयों को स्टार्ट करते हैं जिसमें मरीज की मृत्यु हो जाए। देखिए, जीन जीन ल्यूक गोडार्ड की ये न्यूज है, इंडियन एक्सप्रेस ने इसको पूरा तरीके से कवर किया हुआ है। हम डिस्कस करेंगे, जानेंगे, देखते हैं क्या है कंटेक्स्ट। फ्रांसीसी न्यू वेव सिनेमा के दिग्गजों में जीन ल्यूक गोडार्ड का इक्यानवे इक्यानवे वर्ष की आयु में सहायता प्राप्त आत्महत्या यानी असिस्टेड सुसाइड से निधन हो गया। अभी हाल ही में निधन हुआ है ये। और ये जो जीन ल्यूक गोडार्ड है, ये फ्रेंच फिल्म निर्देशक और निर्माता है, ठीक है जी। इनकी जो जन्म हुआ था इनका 1930 को हुआ था, 3 दिसंबर को, और अभी 13 सितंबर 2022 को इनकी मृत्यु हुई है ना। इनकी वाइफ है एनी वियाजमेस्की और अन्ना करीना। इनकी जो बुक्स हैं Godard on Godard, critical writing, Le Petit Soldat, और भी मतलब बहुत सारी इनकी बुक हैं, जानी मानी है हस्ती हैं। थोड़ा जान लेते हैं हम क्या है मुद्दा। देखिए, मेडिकल रिपोर्ट के अकॉर्डिंग गोडार्ड ने स्वैच्छिक प्रस्थान यानी असिस्टेड सुसाइड के लिए स्विट्जरलैंड में कानूनी सहायता का सहारा लिया था। स्विट्जरलैंड में कानून है कि कानून द्वारा सहायता प्राप्त आत्महत्या की अनुमति है, ठीक है। और वो उन्होंने ऐसा क्यों किया, ये कदम उन्होंने क्यों उठाया? क्योंकि वो बहुत ज्यादा बीमारियों से ग्रसित चल रहे थे, परेशान थे। ले मोंडे ने वाली बात इसमें बोली है कि ले मोंडे के अकॉर्डिंग चिकित्सकों यानी कि डॉक्टर्स और ऑर्गेनाइजेशंस को कानून के ढांचे के भीतर आचार संहिता के तहत आत्महत्या के में सहायता प्रदान करने की अनुमति है कि ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस और डॉक्टर्स असिस्टेड सुसाइड के लिए मदद कर सकते हैं, हेल्प कर सकते हैं, जिसमें उनका कोई खुद का कोई स्वार्थी उद्देश्य ना हो, मतलब उससे उन्हें कोई फायदा ना हो, बेनिफिट ना हो, इस तरह के सुसाइड में वो मदद कर सकते हैं। बहुत से देशों में ये कानून वैध है, ठीक है जी।
और देख लेते हैं हम कि ये जो इच्छा मृत्यु का विषय है ये विवादास्पद क्यों है, क्योंकि क्या होता है कि बहुत लंबे समय से बहस के बाद ये विवादास्पद विषय रहे हैं, क्योंकि उनमें क्या होता है नैतिक और कुछ मामलों में धार्मिक प्रश्नों का एक जटिल सेट शामिल होता है। और ये जो सहायता प्राप्त आत्महत्या की अनुमति वाले देश हैं, यानी कि जो सुसाइड की अनुमति देते हैं किसी और की हेल्प से, उसमें आते हैं यूरोपीय राष्ट्र, ऑस्ट्रेलिया के कुछ राज्य आते हैं, दक्षिण अमेरिका में कोलंबिया है, और मतलब कुछ परिस्थितियों में सहायता प्राप्त आत्महत्या की इच्छा मृत्यु की अनुमति देते हैं। और समझ लेते हैं हम क्या है कि ये जो वर्ड है ना यूथेनेशिया, यानी कि इच्छा मृत्यु, ये ग्रीक भाषा से लिया गया जिसका शाब्दिक अर्थ होता है अच्छी मौत। अब इसे अच्छी मौत क्यों कहते हैं? देखिए होना क्या है कि जब डेथ होनी है तो मतलब कि जीवन का तो समापन ही हो जाएगा, जीवन की तो समाप्ति ही हो जाएगी, लेकिन क्या है कि उनकी पीड़ा को कम करने के लिए, है ना, उनके दुखों को कम करने के लिए, या पता नहीं किस कंडीशन में है वो कि इच्छा मृत्यु के लिए कानूनी सहायता मांग रहे हैं, वो सारी चीजों को देखते हुए उनके दुखों को कम करने के लिए इसका एक नया नाम दया हत्या भी दिया गया है, है ना। और थोड़ा समझ लेते हैं हम क्या है कि देखिए टाइप्स ऑफ यूथेनेशिया, यानी कि इच्छा मृत्यु के प्रकार होते हैं और किस तरह से दी जाती है, थोड़ा वो देख लेते हैं। चार तरह के प्रकार हैं इसमें। एक होता है वॉलेंट्री यानी स्वैच्छिक, और एक इनवॉलेंट्री। ठीक है, स्वैच्छिक वाले में क्या होता है कि इसमें मरीज से मंजूरी ली जाती है कि भैया मरीज बोलता है कि मैं परेशान हूँ, या और भी जो कंडीशंस हैं, इसमें कोई स्वार्थी उद्देश्य नहीं है, मरीज की मंजूरी ली जाती है कि वो अब इच्छा मृत्यु चाहता है या मृत्यु के लिए सहायता प्राप्त चाहता है, तो वो अपनी परमिशन देगा, मंजूरी देगा, और उसके बाद उसे ऐसी दवाइयाँ दी जाती हैं जिससे उसकी मौत हो जाती है। देखिए कितना अजीब लगता होगा जब किसी पेशेंट से उसके लिए मंजूरी ली जाए, सिग्नेचर कराया जाए कि अब आपकी डेथ के लिए हम आपकी दवाइयाँ स्टार्ट कर रहे हैं। बहुत ही अजीब मुद्दा है ये, लेकिन कहते हैं ना कि बहुत ही एक इंसान ऐसी कंडीशन पे पहुंच जाता है कि जब उसे अपना जीवन अच्छा नहीं लगता, तब ऐसी सिचुएशन देखने को मिलती है। एथिक्स के पेपर में हम इसे केस स्टडी में यूज कर सकते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये न्यूज है। दूसरा क्या चीज है कि इनवॉलेंट्री एक्टिव यूथेनेशिया, इसमें क्या होता है कि मरीज जो है ना मानसिक तौर पर, यानी कि वो एबल नहीं होता है कि वो अपनी मौत की मंजूरी दे, ठीक है, तब उसे मारने के लिए जो दवाइयां दी जाती हैं वो गलत है, पूरी तरह से गैरकानूनी है, लेकिन यूथेनेशिया का एक टाइप है इसलिए हम डिस्कस भी कर रहे हैं। पूरी दुनिया में गैरकानूनी है, इसकी कहीं भी मंजूरी नहीं है। जो थर्ड वाला आता है वो आता है पैसिव यूथेनेशिया। इसमें क्या होता है कि मरीज की डेथ होने के लिए उसका इलाज बंद कर दिया जाता है, या जो उसकी जीवन रक्षक प्रणालियां हैं जैसे उसे ऑक्सीजन मिल रही है, मेडिसिन मिल रही है, वो सारी चीजें बंद कर दी जाती हैं।
और इससे क्या होता है कि मरीज की मृत्यु हो जाती है और ये दुनिया में कानूनी माना जाता है और विवादास्पद भी नहीं है ये। और जो इसका फोर्थ टाइप है वो है एक्टिव यूथेनेशिया। इसमें क्या होता है कि अफीम से बनने वाली या कुछ अन्य दवाइयाँ देना ताकि मरीज को राहत मिले, कुछ ऐसी दवाइयाँ देना कि जिससे मरीज को क्या हुआ कि राहत मिलेगी और उसके बाद उसकी मौत हो जाए, यह तरीका भी दुनिया के कुछ देशों में वैध माना जाता है। इंपॉर्टेंट न्यूज थी ये, इसलिए हमने इसको कवर भी किया। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो फीडबैक जरूर दीजिएगा और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए फॉर मोर अपडेट्स। अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रखिए। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अपने अगले लेक्चर में। Thank you.